राहगीरों को गाड़ी में बैठाकर उनके गंतव्य तक छोड़ने के बहाने लूटने वाले एक गिरोह के तीन सदस्य को पुलिस ने गिरफ्तार किया। लुटेरों के कब्जे से नकदी सहित आभूषण बरामद किए। एसपी सिटी ने पत्रकार वार्ता कर खुलासा किया। मिर्जापुर के कटरा कोतवाली क्षेत्र के बथुआ तिराहे पर लालगंज निवासी अनिल कुमार मिश्र अपनी बहन और बहनोई को ओराई भेजने के लिए पहुँचे। सभी बिदोही जाने वाली वाहन की तलाश में थे। तभी उनके पास दो लोग आए और कहा कि हम औराई जा रहे हैं, आप अपने परिवार को हमारे साथ भेज दीजिए। किराए पर चलने वाली टैक्सी समझ प्रकाश ने अपनी बहन और बहनोई मनोज तिवारी को उनके बच्चे के साथ बोलेरो में बैठाकर उनको रवाना कर दिया। उनको रवाना करते समय प्रकाश में उस बोलेरो का नंबर अपने पास नोट कर लिया था। दिन के लगभग ढाई बजे उनको रवाना कर घर पहुँचे कुछ थे कि उनके द्वारा फोन करके बताया गया कि बोलेरो बैठे लोगों द्वारा उन्हें प्रसाद के नाम पर पेड़ा खिला दिया गया है, जिसके चलते उन्हें नशे और अर्धमूर्छित की स्थिति उत्पन्न हो गई है। बथुआ तिराहे से चार किलोमीटर आगे चलने पर शास्त्री सेतु पर बुलेरो सवार लुटेरों ने दंपत्ति को लूटने के बाद अर्धमूर्छित अवस्था में उन्हें उतार दिया। किसी तरह बहन बहनोई दूसरे साधन से अपने घर औराई पहुँचे। जब सामान खोलकर देखा गया तो उनके बैग से सोने की चेन, मंगलसूत्र, सोने का झुमका, सोने की दो अंगूठी, दो पायल सहित नकदी बाईस सौ रुपए गायब थे। घटना की सूचना पाकर ओम प्रकाश ने बुलेरो और उसमें बुलेरो सवार लोगों को काफी तलाशा, पर न तो व्यक्ति मिले और न ही वह कहीं बुलेरो दिखाई पड़ी। बहन बहनोई के साथ हुई इस घटना को लेकर पूरा परिवार सदमे में था। सुबह कटरा कोतवाली के पथरहिया क्षेत्र में बुलेरो के साथ वही लोग दिखाई दिए। इसकी सूचना कोतवाली को दी। मौके पर पहुँची पुलिस ने घटना में शामिल तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। घटना का खुलासा करते हुए एसपी सिटी ने बताया कि यह प्रयागराज जिले के घुरपुर थाना क्षेत्र के बुंदावा ग्राम का है। इनके द्वारा पहले भी जनपद में कई घटनाएँ कारित की गई है। बड़ी सफाई से यह ऐसे लोगों को अपना शिकार बनाते हैं जो लोग शादी विवाह से लौटकर अपने घर के लिए जाना चाहते हैं। उनके पास गिरोह का एक सदस्य पहुँचता था और जहाँ वह जाना चाहते हैं वहीं चलने की बात कर बुलेरो में बीच की सीट पर बैठाकर सामने को राहगीर से पीछे की सीट पर रखने को कहते थे और जैसे ही गाड़ी चलने वाली होती थी, गिरोह के दो सदस्य यात्री बनकर पीछे की सीट पर आकर बैठ जाते थे। वह पहले से ही एक्सपर्ट होते थे। उनके पास ऐसे औजार होते थे जिसकी मदद से वह पीछे रखे बैग अटैची से आभूषण रुपया निकाल लेते थे और जब उनका काम हो जाता था तब वह शिकार को बीच रास्ते में ही गाड़ी खराब होने की बात कर उतार कर फरार हो जाते थे।
देखिए, एक ऐसा गैंग है, ये गैंग जो है शादियों में जो लोग गरीब होते हैं या उससे मध्यम वर्गीय परिवार के होते हैं, जिनके पास गाड़ियाँ वगैरह नहीं होती हैं, उनको सॉफ्ट टारगेट लगाते हैं। उनमें पाँच लोग इसमें शामिल है गैंग में। जो अभी तीन लोग गिरफ्तार हुए हैं, अभी गाड़ी बरामद नहीं हुई है, लेकिन कुछ पैसे बरामद हुए हैं, ज्वेलरी बरामद हुई है। ये लोग उसको टारगेट करके बैठा लेते हैं अपनी गाड़ी में और बीच रास्ते में कुछ नशीला पदार्थ कभी खिला करके या कभी जो है डिग्गी या उसके सामान की जो अटैची होती है उसको तोड़ करके चोरी कर लेते हैं और कहते हैं रास्ता जो है अब हमारी रास्ते में गाड़ी ख़राब हो गई और गाड़ी ख़राब होने के बाद जो है वो उसको उतार देते हैं और अपने गंतव्य को चले जाते हैं।
इस मामले में तीन लोगों की गिरफ्तारी की गई है। उनके कब्जे से लूटे गए दो हजार रुपए और दो जोड़ी पायल ही मात्र बरामद हो पाया है। सोने के आभूषणों को उनके द्वारा बेचकर उस पैसे का आपस में बंटवारा कर उपयोग कर लिया गया है। INBCN news के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट।